गाइज, Aadhaar Card से रिलेटेड नया स्कैम यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बिना आपकी जानकारी से आपके बैंक अकाउंट से यहाँ पे पैसे कट जा रहे हैं। कोई ओटीपी की आपको यहाँ पे नीड नहीं पड़ रही है। इवन आपके फोन पे कोई अलर्ट मैसेज भी नहीं आ रहा है कि आपके पैसे जो है वो बैंक अकाउंट से कट चुके हैं। यानी कि भाई ये जो स्कैमर्स जो है इन्होंने एक नया एडवांस तरीका निकाल लिया आपको लूटने के लिए। आपके मेहनत से कमाए हुए पैसे को ये Aadhaar Biometric का यूज करके आपके बैंक अकाउंट से निकाल लेंगे और आपको इसकी भनक भी नहीं लगेगी। तो कैसे ये स्कैम किया जा रहा है और आप क्या स्टेप्स ले सकते हैं अपने आप को इससे प्रोटेक्ट करने के लिए, इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले जो स्कैमर है वो टारगेट करता है आपके Aadhaar Card को। हम बहुत सारी जगहों पे Aadhaar Card का यूज करते हैं और स्कैमर्स की जो टारगेट लोकेशंस होती हैं वो होती हैं cyber cafes, photocopy centres and even hotels. तो सबसे पहले स्कैमर जो है वो इस तरह की जगहों से हमारे Aadhaar Card नंबर को चुराता है। अब एक बार आपका Aadhaar Card उसके पास आ गया, नेक्स्ट उसका जो मूव होता है वो होता है आपके बैंक अकाउंट डिटेल्स को निकालना। इसके लिए स्कैमर बहुत सारे तरीके अपना सकता है और सबसे कॉमन जो आज के टाइम पे तरीका बन गया है वो है आपका smartphone. जी हाँ, ये स्कैमर जो है वो धोखे से आपके smartphone में कोई फेक ऐप या वायरस को इंस्टॉल करा देते हैं, जिसके बाद आपकी सारी personal details including your bank account वो उनके पास यहाँ पे चली जाती हैं। और इस आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के स्कैम को करने के लिए उन्हें लास्ट जो चीज चाहिए होती है वो है आपका फिंगरप्रिंट। अब वैसे तो हमारे फिंगरप्रिंट को क्लोन करना बहुत ही मुश्किल चीज है, लेकिन स्कैमर ने इसका भी कोई तरीका निकाला हुआ है। हो सकता है कि स्कैमर्स लैंड रजिस्ट्री ऑफिसेज या और भी जो ऐसी जगहें हैं जहां पे फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेट ट्रांजेक्शन्स होती हैं वहां से वो इसका एक्सेस ले रहे हैं और इन फिंगरप्रिंट्स को वो सिलिकॉन रेप्लिकाज पे लगा के बैंक अकाउंट के थ्रू अनऑथराइज्ड aeps विड्रॉल कर रहे हैं। यानी क्योंकि आपका बैंक अकाउंट आपके आधार से लिंक होता है तो आप सिर्फ अपने Aadhaar Biometric का यूज करके अपने बैंक अकाउंट से पैसे निकाल सकते हैं, जिसका नाजायज फायदा ये स्कैमर्स यहाँ पे उठा रहे हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है आपको यहाँ पे करना है इस स्कैम से बचने के लिए, वो अपने Aadhaar Biometric डिटेल्स को लॉक करना। इसके लिए आपको UIDAI की वेबसाइट पे जाना है या maadhaar की जो मोबाइल ऐप है उसको भी आप यूज कर सकते हैं। आपको अपनी आधार आईडी डाल के इसको लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करने के बाद मेनू में सर्विसेज के ऑप्शन में यहाँ पे आपको नीचे लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और इसको हम यहाँ पे टिक कर देंगे और सिंपली आपका यहाँ पे जो बायोमेट्रिक है वो यहाँ पे लॉक हो जाएगा। अब आपका बायोमेट्रिक लॉक होने का यहाँ पे क्या मतलब है, कोई भी अब आपके Aadhaar Card में आपके फिंगरप्रिंट का जो है वो अनऑथराइज यूज़ नहीं कर पाएगा। इवन आपको भी जब आप Aadhaar Biometric यूज़ करते हैं, जब आप सिम वगैरह लेने जाते हैं या किसी और सर्विस में, तो आप यहाँ पे वापस आके इसको जो है एनेबल कर सकते हैं और इसको यूज़ करके वापस डिसेबल कर सकते हैं ताकि आप स्कैम से यहाँ पे बचे रहें। इवन जो बैंक्स हैं वो भी अब लोगों को मैसेज भेजने लग गए हैं कि स्कैम से बचने के लिए वो अपने बायोमेट्रिक को यहाँ पे लॉक कर लें। अब सेकंड जो हमारा स्टेप है जो कि हमें इस तरह के और भी स्कैम से बचा सकता है वो है हमारे आधार नंबर को प्रोटेक्ट करना विद मास्क्ड आधार। जी हाँ, मास्क्ड आधार का यूज़ करके हम जो है अपने आधार नंबर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आज की डेट में हमारा जो आधार नंबर है वो हर चीज़ से यहाँ पे लिंक्ड है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये ध्यान रखें कि ये स्कैमर्स के हाथ ना पड़े। इसके लिए हम मास्क्ड आधार का यूज़ कर सकते हैं जिसमें हमें सिर्फ आधार नंबर के कुछ ही डिजिट्स यहाँ पे दिखाई देते हैं। इसको भी आप UIDAI की वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब भी आप छोटी मोटी एक्टिविटीज़ या आइडेंटिफिकेशन के लिए Aadhaar Card का यूज़ करते हैं तो मास्क Aadhaar Card का यूज़ करना चालू करिए।
इसके बाद थर्ड स्टेप में आता है, जैसे हमने बात की थी कि इस डिजिटलाइजेशन का फायदा उठा के स्कैमर्स आपके smartphone में कोई फेक ऐप या वायरस यहाँ पे इंस्टॉल करा देते हैं, जिससे आपकी सारी पर्सनल डिटेल्स उस स्कैमर के हाथ लग जाती हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप बहुत ही केयरफुल रहिए, किसी भी अनऑथराइज ऐप को आप इंस्टॉल मत कीजिए, टाइम टू टाइम अपने फोन को क्लीन करते रहिए और किसी भी थर्ड पार्टी लिंक या वेबसाइट पर क्लिक करने से पहले उसको वेरीफाई करें कहीं वो कोई स्कैम तो नहीं है। आजकल व्हाट्सएप या पर्सनल मैसेजेस में लोगों को लुभाने के लिए बहुत सारे ऐसे मैसेजेस आते हैं कि आपको ये ऑफर मिला है या आप ये प्राइस जीते हैं, तो इस तरह के जो मैसेजेस हैं उनसे अवेयर एंड केयरफुल रहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की Aadhaar Card Biometric Scam के बारे में और क्या स्टेप्स आप ले सकते हैं इससे बचने के लिए, कैसे आप अपने Aadhaar Biometric को लॉक कर सकते हैं, इसके बारे में भी हमने बात की। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी स्कैम से अवेयर हों। वीडियो को Like कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे Informative वीडियोज मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.